हेलो क्रुशिट फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल रेहा क्रुशिट कॉर्णर यह हमारे हुली स्पेशल वीडियो का सेकेंड पार्ट है इसमें हम वाटर गन बनाने सिखाएंगे यह हम वाटर गन बनाएंगे यलो और ब्लू कला में बनाना सिखेंगे फर्स्ट पार्ट में ह आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया है बेल को ज़रूर दबाए ताकि मेरे आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले मेरे चैनल को जादा से जादा शेयर करें आपकी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ आज मैं येलो कलर एंड ब्लू कलर यान यूज कर रही हूं और मैंने कुछ डेकोरेशन के लिए पर्स लिए हैं और चेन बॉल ली है एंड मैंने आज क्रोशिया हुक लिया है 2.5 mm क्रोशिया हो के लिया है टेपेस्टी नीडल्स हमारे एंड्स को वीव करने के लिए एक स्टिच मार कर लिया है हमारे स्टिच इस को मार करने के लिए पियर उफ सिजर्स ग्लू एंड सम फाइबर फिलिंग सम फाइबर फिलिंग सम फाइबर फिलिंग हमें फाइबर फिल कर करने के लिए एंड चले इसे बनाना शुरू करते हैंगे पहले हम एक मैजिक लूप लेंगे मैजिक लूप लेने के बाद लेंगे एक चेन लेकर एक चेन ओर लेंगे और इस चेन में हम six single crochet करेंगे इस तरह से loop को लेंगे one two इस तरह से थोड़ा सा pull कर लेंगे crochet को अंदर डालेंगे loop के और इस तरह से निकालते हुए three four and five and last six हम six single crochet बनाएंगे अब हम इसे slip stitch नहीं करेंगे अच्छी तरह से magic loop को हम ऐसे close कर लेंगे हम single crochet को slip stitch से close नहीं करेंगे हम इस round को हम यहां ही पे एक और single crochet बनाएंगे single crochet बनाकर हम यह जो हमारी stitch है इसको mark कर देंगे stitch marker से इस तरह से और यह हमारा next round शुरू हो गया है और अब जो next stitches है six stitches उसे पर हम six single crochet फिर से करेंगे यह जो हमारा second row है उस पर भी हमें six single crochet ही करना है one two three three यह देखिये इस तरह से कुरुश्य है को अंदर डालें गे लूप लेंगे और इसा तरह से निकालते में फोरす भी इस तरह SE निकालेंगे कुरुशिया को यह फाइफ यह लास्ट यह सिक्स इस तरह से स्ट्थिच नहीं करेंगे इसी सिंगल कुरुशियां के ऊपर हम एक सिंगल क्रुशिय और बनाएंगे हम राउंड में वर करेंगे हम slip stitch नहीं करेंगे हम यहां stitch marker से stitch को mark कर देंगे इस तरह से और अब हम यहां सिंगल क्रुशिय बनाएंगे फिर से यह मारा next pro शुरू हो गया है यह देखिए इस तोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है शुरू में बट आप आराम से कीजिए इस तरह से लूप को लेंगे पर इसंगल कुरूश्य बना देंगे इस तरह से लूप को लेते वे यह नहीं सिंगल कुरूश्य बना दिया टू तरह से कुरूश्य हो के अंदर डालेंगे त्री फोर फाइफ एंड लास्ट हमारा सिक्स अब हमारा जो नेक्स्ट राउंड है उसमें हम इंक्रीज करेंगे और हम हाफ डबल कुरूश्य बनाएंगे हम जो हमारे सिक्स सिंगल कुरूश्य है उसे हम एट हाफ डबल कुरूश्य कर देंगे तो हमने टू हाफ डबल कुरूश्य बना लिये हैं नेक्स्ट में हमने फिर से एक हाफ डबल कुरूश्य बनाएंगे तो यह हमारे थ्री हो गए फिर से नेक्स्ट में हम आफ डबल कुरूश्य बनाएंगे नेक्स्ट में हाफ डबल कुरूश्य बनाएंगे और फिर से नेक्स्ट में हाफ डबल कुरूश्य बनाएंगे और फिर हमारे पास नेक्स्टिच रह गई है उसमें हाफ डबल कुरूश्य हम टू टाइम बनाएंगे वन एंड यह वन टाइम इसी जग हम दूसरी पर बना देंगे यह देखिए शेप लेने लग गया है इस तरह से यह देखिए यह शेप आने लग गई है हमारे नोजल की और अब हम यहां स्लिप स्टिच लगा देंगे स्लिप स्टिच लगा कर मैं इसे यान को कट कर दूंगी और यह हमारे एट हाफ डबल कुरूशिया बन गए है अब हम हमारा सेकंड कलर लेंगे सेकंड कलर हमारा ब्लू कलर है मैंने स्लिप नॉट ले लिया है और जहां मैंने स्लिप नॉट लगाया था स्लिप स्टिच किया था वहीं पर मैं मेरा सेकंड कलर अटैच कर रही हूं सेकेट कलर इस तरह से मैंने टैच कर लिया है एक चेन लिया है अब मैंने बैक रूप में वर्किया है के वर्क डेट कर scoot के पर यह थोड़ासा डिफिकल्ट हो सकता है यह बहुत जाधा च्छोटाह इसलिए difficult हो सकता है अब हम 8 half double crochet के उपर 8 single crochet करेंगे इस तरह से 8 single crochet बनाएंगे हम यह half double crochet है इसकी back loop के उपर हम यहां यहां इसी तरह मैं मेरा round complete कर लूँगी यह देखी मैं round complete कर लिया जो भी हमारा extra जो यह thread है उसको crochet hook के back से इस तरह से मैंने सारा अंदर डाल दिया है ताकि यह हमारे बीच में ना आए working thread के इस तरह से और अब मैंने slip stitch नहीं किया है क्योंकि हमें जो हमारा work है वो हमारा round में हम work करेंगे तो हम जो हमारा first जो हमने single crochet बनाया है उसे हम mark करेंगे यहां पर इस तरह से और हमें 11 round बनाने है yellow के हमने बनाया है अब blue के हम 11 round बनाएंगे single crochet के यह देखिए इस तरह से यह हम crochet hook डालेंगे यह first single crochet में हमने loop लिया और यह हमारा first single crochet बनाया है इसको हम mark कर देंगे यह mark करने के बाद जो हमारे next single crochet है इस तरह से crochet hook डालेंगे और यह single crochet बनाया two, three, four, five, six, six, seven and eight और फिर से हम slip stitch नहीं करेंगे जो हमारा first single crochet है उसी पर हम single crochet बना का stitch को mark कर देंगे इस तरह से और इसी तरह से हम eleven rounds complete कर लेंगे देखे मैंने eleven round complete कर लिया है इस तरह से eleven round हमारे complete हो चुके है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten eleven और अब जो हमारा last है उसे हम slip stitch से close कर देंगे और एक लंबी टेल रखेंगे और इसे cut कर देंगे यांड को इसे close कैसे करना मैं आपको बताती हूं यह देखिए इस तरह से यह हमारा shape ले लिया है water gun ने यह मैंने एक wire लेकर उस पर thread को लेपेट दिया है और यह हम इस gun के अंदर इस तरह से डालेंगे पहले हम इसे fiber fill डालेंगे और glue लगाकर इसको अंदर डाल देंगे यह fiber fill को हम पहले fill करेंगे इस तरह से crochet hook की help से हम fiber fill को fill कर देंगे इस तरह से crochet hook की help से हम फाइबर फिलिंग को इसे ना तो हम ज्यादा भरेंगे ना हम इसे कम रखेंगे फाइबर फिलिंग को ताकि ये पिछका हुआ लगे नॉर्मल ना ज्यादा कम ना ज्यादा ज्यादा डालेंगे इसके अंदर सफिशिंट जितना लगे आपको उतना ही आफ फिलिंग इसके करें इस तरह से यह देखिए मैंने ले लिया है यह वायर और अब मैंने इसके उपर ग्लू लगा के इस तरह से ग्लू लगा कर इसको अब हम वाटर गन के अंदर सैट कर देंगे पीछे इस तरह से अच्छे से सैट कर देंगे और कुछ फाइबर फिलिंग के थ्रू इसको एड़स्ट कर देंगे इस तरह से फाइबर फिल लेकर तूथ पिक की हेल्प से इसको एड़स्ट कर देंगे यह देखिए इस तरह से ये इस तरह से एड़िस्ट हो गया है और इसे क्लोज कैसे करना है वो भी आपको बताते हैं कि इसे क्लोज करने के लिए फैले हम त्रेट को निकाल लेंगे इस तरह से फिर इन आउट इन आउट करते हुए नीडल को हमने ä और यह वर सारी स्टिचिछ से निकाल लेंगे सिंगल कुनिट स्टिचे से इंड आउट करते हुए हम निकाल लेंगे इस तरह से इन एंड आउट in एंड आउट करके निकाल लेंगे और फिर ये साथ फिर एक साथ इसे पुल कर दीजी और जो एक्स्ट्रा हमारा यान है उसे इन आउट करके इस तरह से पीव्स को आन्ड करके कट कर दीजें इस तरह से करकर कट कर दीजें और अब हम इसे डेकोरेट करेंगे विध जैसा भी आपका मन हो वैसे आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं मैंने यह यहां इस चेन से इसको डेकोरेट किया है यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है कितना सुन्दर लग रही है यह पिछकारी अगर होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो प्लीज इसे थम्स अप दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल नोटिफिकेशन दबाईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें